मेरा देवर रोज अपनी बीवी को बहुत ज़्यादा मारता और पीटता था। उसकी पत्नी की रोने की आवाज़ अक्सर मेरे कमरे तक भी आया करती थी। कभी कभी तो मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता था कि मेरा देवर इतना ज़्यादा जालिम कैसे हो सकता है। जो आदमी अपनी बीवी को मारता है, वो तो कभी अच्छा हो ही नहीं सकता। बहुत बार मन किया कि जाकर जरा एक बार देखूँ कि आखिर ऐसी क्या बात हो गई कि हर रोज उन दोनों की लड़ाई होती है। लेकिन मेरे पति ने मुझे सख्ती से मना किया था कि मैं उन दोनों के बीच में ना पड़ूं। वो यही कह रहे थे कि तुम्हें दूसरों के बीच में बोलने की ज़रूरत नहीं है। वो उन पति पत्नी का मामला है, तुम दूर रहो। एक रात मेरी देवरानी के रोने की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही थी। शायद मेरे देवर ने उसको बहुत ज़्यादा मारा था। उस रात मैं अपने आप को रोक नहीं पाई। अपने पति के मना करने के बावजूद भी मैं उनके कमरे में चली गई। उस रात मैंने उन दोनों के कमरे में जो कुछ भी देखा, उससे मैं बहुत ज़्यादा दंग रह गई थी। ऐसा कैसे हो सकता था? कहते हैं ना कभी कभी जो दिखता है वो होता नहीं। इस तरह कभी कभी हम जो सोचते हैं वैसा कुछ होता ही नहीं है। सब कुछ उसके बिल्कुल उल्टा होता है। उस रात मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। मेरे मम्मी पापा ने मेरा रिश्ता सूरज के साथ तय कर दिया था। जिस तरह से अपनी शादी में हर लड़की खुश होती है, मैं भी बहुत खुश थी अपनी शादी को लेकर। बहुत सारे सपने अपनी आँखों में सजाए बैठी थी। शादी से पहले सूरज से सिर्फ़ एक ही बार मिली पाई थी। वो भी तब जब वो मेरे घर मुझे देखने के लिए आए थे। प्यार तो मुझे उनसे पहली नज़र में ही हो गया था, लेकिन आज मेरी शादी की पहली रात पर मेरी उनसे मुलाकात होने वाली थी। मैं बहुत खुश थी कि मैं सूरज से मिल पाऊँगी। मैं दुल्हन बनी अपने पति का इंतज़ार कर रही थी। मेरा कमरा बेहद खूबसूरत सजा हुआ था। हर तरफ़ फूलों से सजा हुआ था। फूलों की खुशबू से पूरा कमरा महक रहा था। ये सब देख देख कर मैं बहुत खुश हो रही थी। सोच रही थी कि कितनी किस्मत वाली हूँ मैं, जो मुझे इतना ज़्यादा चाहने वाले पति मिले। उन्होंने तो मेरी राहों में ही फूल बिछा दिए थे। मैं अपनी सुहाग की सेज पर बैठे बैठे सूरज के बारे में सोच ही रही थी कि अचानक मुझे बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने की आवाज़ें आने लगी। वो आवाज़ इतनी तेज थी कि मैं बहुत ज़्यादा सहम गई थी। अभी कुछ ही देर तो हुई थी जब मैं अपने सपनों में खोई हुई थी। एक अलग से ही दुनिया बना ली थी मैंने। इस रोने की आवाज़ से अचानक मैं उस दुनिया से बाहर आई। समझ नहीं आ रहा था कि अचानक इतनी रात को ये कैसी आवाज़ें आ रही थी। उस औरत के रोने की आवाज़ इतनी ज़्यादा तेज थी कि मेरा तो अपने कमरे में रहना भी बहुत मुश्किल हो गया था। मेरा मन बहुत ज़्यादा घबरा रहा था। मैं सोच रही थी कि एक बार बाहर जाकर देखूँ कि आखिर हुआ क्या है, लेकिन कहीं ना कहीं एक झिझक थी कि नई नवेली दुल्हन हूँ, शादी के जोड़े में अपने पति का इंतज़ार कर रही हूँ, पता नहीं बाहर जाना ठीक होगा भी या नहीं। ये सब बैठी बैठी सोच ही रही थी कि सूरज कमरे में आ गए। मुझे दुल्हन के जोड़े में देखकर बस देखते ही रह गए। दरवाजे की कुंडी लगाई और मेरे पास आकर बैठ गए। कुछ देर कमरे में शांति रही। उसके बाद उन्होंने मेरा हाथ अपने हाथों में लिया और मुझसे कहा कि तुम बेहद खूबसूरत लग रही हो इस लाल जोड़े में। अगर सच कहूँ तो किसी परी से कम नहीं लग रही तुम।
बहुत देर तक वो बस मेरी तारीफें ही किए जा रहे थे, लेकिन उस औरत की रोने की आवाज़ से मैं बहुत ज़्यादा घबरा रही थी। मेरा ध्यान सूरज पर था ही नहीं। सूरज मेरी शक्ल को देखकर पहचान गए थे कि मेरी परेशानी की वजह क्या है। वो मुझे कहने लगे कि तुम परेशान मत हो, इस घर में हर कोई अपनी मर्ज़ी से रहता है। किसी को किसी भी तरीके की कोई रोक टोक नहीं है, ना ही कोई किसी के बीच में कुछ बोलता है। मैं तो सूरज को बड़ी ही हैरानी से देखती रह गई। मैंने उनसे पूछा कि आखिर ये औरत कौन है जो इतनी ज़ोर ज़ोर से इतनी रात को रो रही है? वो कहने लगे, निशा, ये तुम्हारी देवरानी है और वो हर रोज रात को इसी तरीके से रोती है। बात यह है कि मेरे देवर की शादी मेरे पति की शादी से पहले हो गई थी। मेरे पति तो मेरी सास के बड़े बेटे थे। सारी जिम्मेदारियाँ उन्हीं पर थी। पूरा घर उन्होंने ही संभाल रखा था। आगे वो मुझे कहने लगे कि तुम उन दोनों पर ध्यान मत दो। वो उन दोनों के आपस की बात है तो तुम दूर ही रहना। एक काम करो, तुम सिर्फ़ मुझ पर ध्यान दो। आज हमारी शादी की पहली रात जो है, वैसे भी तुम्हें सिर्फ़ मेरे बारे में ही सोचना चाहिए। इतना कहकर उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा और मुझसे प्यार भरी बातें करने लगे। सूरज की बातों में मैं इतना ज़्यादा खो गई थी कि मुझे पता ही नहीं चला कि उस उस औरत के चीखने चिल्लाने की आवाज़ कब बंद हो गई। सूरज मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। उनके प्यार को मैं बहुत अच्छे से महसूस कर सकती थी। हालाँकि सूरज और मेरी अरेंज मैरिज थी। सूरज की माँ ही उनका रिश्ता हमारे घर लेकर आई थी। मैं उनकी माँ की ही पसंद थी। पहले तो मुझे यही लग रहा था कि पता नहीं मैं सूरज को पसंद आऊँगी भी या नहीं। लेकिन जब मेरी पहली मुलाकात सूरज से हुई तो उन्होंने मुझे बता दिया था कि वो भी मुझसे प्यार करने लगे हैं। खैर, हमारी शादी की रात बहुत अच्छे से गुजरी। अगली सुबह जब मैं नहा धोकर अपने कमरे से बाहर आई तो मैंने देखा कि मेरी देवरानी घर का सारा काम कर रही थी। एक मन किया कि उससे पूछूँ कि रात को क्या हुआ था, तुम इस तरीके से क्यों रो रही थी? लेकिन मैंने सोचा कि आज तो मेरी शादी के बाद का पहला ही दिन है, कहीं मेरी देवरानी को मेरी बातें बुरी ना लग जाए, इसलिए मैंने उससे पिछली रात के बारे में कोई बात नहीं की। कुछ ही देर में सास ने मुझे नाश्ता करने के लिए बुलाया। मैं शर्माते हुए नाश्ते की टेबल पर जाकर बैठ गई और बैठकर अपने देवर को देखने लगी। बैठी बैठी यही सोच रही थी कि कैसा आदमी है ये, पता नहीं अपनी बीवी के साथ ऐसा क्यों करता है। मुझे तो उसकी शक्ल देख कर ही उस पर बहुत गुस्सा आ रहा था। लेकिन घर के बाकी लोग बिल्कुल नॉर्मल थे, जैसे कल रात को कुछ हुआ ही ना हो। नाश्ता करने के बाद मेरे घर वालों घर वाले मुझे लेने के लिए आ गए। आज मेरी पगफेरे की रस्म भी तो थी ना। मैं अपने भाई के साथ अपने मायके चली गई। जाने से पहले मैंने सूरज को बहुत प्यार से कहा कि मेरा आपके बिना एक पल भी मन नहीं लगता। तो वो कहने लगे कि ठीक है, मैं शाम को समय से लेने आऊँगा। उनकी बात सुनकर मैं आपको बता नहीं सकती कि मुझे कितनी खुशी हुई थी। कुछ ही देर में अपने घर पहुँची।
मेरे घर में मेरा बहुत अच्छे से स्वागत हुआ। अपनी बहन, भाई, माता, पिता से मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। सब बहुत खुश थे मुझसे मिलकर। हर किसी के मुंह पर सिर्फ एक ही सवाल था कि ससुराल वाले कैसे हैं और तुम्हारा पति सूरज वो कैसा है। मैंने सबको यही कहा कि मेरे ससुराल वाले तो बेहद अच्छे हैं और मेरे पति सूरज भी मुझसे बहुत प्यार करते हैं। पूरा दिन मैं अपने पति सूरज का इंतजार कर रही थी कि शाम कब होगी और वो मुझे लेने आएंगे। लेकिन जब शाम का समय हुआ तो मेरी सास मुझे लेने आई। मैंने उनसे पूछा कि माँ जी सूरज क्यों नहीं आए? तो मेरी सास ने मुझे बेहद अटपटा सा जवाब दिया। कहने लगी, मैं आऊं या वो, एक ही बात है, क्या फर्क पड़ता है, तुम्हें आखिर हमारे घर पर ही तो जाना है। सूरज को वहां ना पाकर मेरा मन बहुत उदास हो गया था, क्योंकि मैंने पूरा दिन बेसब्री से उनका इंतजार किया था। फिर हम लोगों ने खाना खाया और मैं अपने सास के साथ ही ससुराल वापस आ गई। कुछ देर बाहर अपने ससुराल वालों के साथ बैठी और उसके बाद अपने कमरे में चली गई। अंदर गई तो सूरज बेड पर लेटे हुए थे। उनको इस तरीके से लेटा देखकर मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने उनसे गुस्से में पूछा कि आप मुझे लेने क्यों नहीं आए थे? सूरज आगे कहने लगे कि हमारे घर का यही उसूल है। बस इतना कहकर उन्होंने मुझे अपनी तरफ खींच लिया। मैंने उन्हें बोला कि आप छोड़िए मुझे, मैं आपसे बहुत नाराज हूँ। इस पर वो कहने लगे कि अरे भाई, इतना नाराज मत हो मुझसे, तुम्हारी नाराजगी तो मैं अभी दूर कर दूंगा। उन्होंने मुझे गले लगाया और कहने लगे कि तुम्हारे बिना तो मेरा भी मन नहीं लगता। मैं तुम्हारा कब से इंतजार कर रहा था, किसी काम में मन ही नहीं लग रहा था। हम आपस में बात कर ही रहे थे कि मेरी देवरानी की फिर से रोने की आवाज आने लगी। उसकी आवाज सुनकर मैं बहुत हैरान हो गई। सोच रही थी कि आखिर ऐसी क्या बात है कि वो हर रोज रोती है। मैंने सूरज से पूछा तो उनकी आवाज में थोड़ी सख्ती थी आज। वो मुझसे कहने लगे कि मैंने तुम्हें कहा ना कि हमें उन दोनों पति पत्नी के बीच में नहीं पड़ना है, तुम भी उनसे दूर रहो, तुम सिर्फ मेरे ऊपर ध्यान दिया करो। लेकिन मैं क्या करती, वो इतनी जोर जोर से रो रही थी कि मैं उस आवाज को इग्नोर नहीं कर पा रही थी। यही सब सोचते सोचते ना जाने कब आंख लग गई। अगली सुबह जब मैं उठी तो आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। फिर भी जैसे तैसे मैं तैयार हुई और नाश्ते के लिए बाहर चली गई। बाहर निकली तो कल ही की तरह मेरी देवरानी फिर से घर के कामों में लगी थी। मेरी सास मेरी देवरानी को ना जाने किसी बात पर डांट रही थी। देवर भी वहीं बैठा बैठा सब कुछ देख सुन रहा था, लेकिन उसने कुछ भी अपनी माँ से नहीं कहा। आए दिन की यही कहानी थी। यहाँ पर देखते ही देखते मेरी शादी को दो हफ्ते से ऊपर गुजर गया, लेकिन इतने समय में कभी भी सूरज और मैंने एक साथ बैठकर खाना तक नहीं खाया। मेरे ससुराल में पति पत्नी का एक साथ यूं बैठकर खाना खाना खराब माना जाता था। मुझे तो अपने ससुराल के नियम ही अजीब लगते थे।
सास के सामने बात भी नहीं कर सकते थे क्योंकि सूरज ने ही मुझे मना किया हुआ था। एक बात और थी जो मैंने नोटिस की थी। सूरज अक्सर अपनी माँ के सामने मुझे थोड़े उखड़े उखड़े से नज़र आते थे और जैसे ही हम अपने कमरे में आते तो वो मुझ पर प्यार की बरसात कर देते थे। उनका ये रवैया मुझे समझ नहीं आ रहा था। मुझे इतना प्यार करते थे कि मानो उनकी ज़िंदगी में मेरे अलावा किसी और के लिए कोई जगह ही ना हो। पर मैं उन्हें जब भी कहती थी कि कहीं बाहर घुमाने के लिए ले चलो तो वो मुझे साफ़ मना कर देते थे। मुझे उनकी इस तरीके की बातें समझ नहीं आती थी। बुरा भी लगता था कि पता नहीं क्यों वो ऐसा करते हैं। एक ऐसा ही दिन था जब मेरी सहेली मेरे घर मुझसे मिलने आई। उसने मेरी सास से इजाज़त ली और हम दोनों बाज़ार चले गए। जब मैं बाज़ार गई तो मैंने देखा कि वहाँ पर सूरज मेरा इंतज़ार कर रहे थे। मुझे कुछ समझ नहीं आया। मेरी सहेली मुझे उनके साथ छोड़कर चली गई। उस दिन सूरज मुझे बाहर घुमाने लेकर गए थे। पूरा दिन हम बहुत अच्छे से घूमे, रात का खाना भी हमने साथ ही खाया। और उसके बाद सूरज ने मुझे मेरी दोस्त के घर छोड़ दिया। उसके बाद मैं अपनी दोस्त के साथ ही अपने ससुराल वापस आ गई। सूरज मुझे बहुत प्यार करते थे, इसमें मुझे कोई शक नहीं था। लेकिन इस तरीके का रवैया मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। छुप छुप कर ये सब चीज़ करना, वो क्यों अपनी माँ के सामने ये सब नहीं कर सकते थे? सूरज ने तो मुझे साफ़ साफ़ मना भी कर दिया था कि आज के बारे में मैं किसी से कोई बात ना करूँ। सूरज मुझे बहुत प्यार करते थे। ऐसी कोई खुशी नहीं थी जो उन्होंने मुझे नहीं दी थी। मेरी सास सूरज से हमेशा खुश रहती थी और मुझे भी कभी कुछ नहीं कहती थी। लेकिन ना जाने क्यों वो मेरी देवरानी पर हमेशा नाराज़ ही रहती थी। हमेशा उसको किसी न किसी बहाने ताने देती रहती थी। हर रात की तरह उस रात भी रोने की आवाज़ आ रही थी। अब तो मुझे इस घर में काफ़ी समय हो चुका था, तब भी ना जाने क्यों हमेशा रोने की आवाज़ से मैं बेचैन हो जाती थी। मेरा ध्यान वहाँ से हटता ही नहीं था। सूरज मुझे जब भी परेशान देखते तो अब वो नाराज़ हो जाते थे। वो कहते थे कि मैं तुम्हें समझा समझा कर थक गया हूँ कि तुम उस तरफ़ ध्यान मत दो, पर तुम हो कि तुम्हें कुछ समझ ही नहीं आ रहा। वो उन दोनों पति पत्नी के बीच का मामला है, हम क्या करें उसमें? मैंने सूरज को कहा कि मैं मानती हूँ कि वो उन दोनों पति पत्नी के बीच का मामला है, लेकिन आप भी तो बड़े भाई हैं, आप क्यों अपने छोटे भाई से बात नहीं करते? एक बार बात करके उन्हें समझाइए कि जो भी बात है आपस में बात करके खत्म कर ले। यूँ हर रोज अपनी पत्नी को ऐसे परेशान करना ठीक नहीं है। सूरज कहने लगे कि तुमको, मुझको क्या ज़रूरत है उन दोनों के बीच में पड़ने की? वैसे भी माँ इस घर की बड़ी है, वो खुद ही देख लेंगे कि उन्हें क्या करना है और क्या नहीं। मैं भी सोचने लगी कि सूरज बोल तो ठीक ही रहे हैं, अभी तो माँ जी हैं ही, पर वो क्यों कुछ नहीं बोलती, वो क्यों सब कुछ देख रही है? अगर वो चाहे तो वो लड़ाई झगड़े को खत्म कर सकती है, पर पता नहीं वो क्या सोचकर चुप है। मैं तो जब भी अपने देवर को देखती थी तो मुझे उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था। मैं हमेशा यही सोचती थी कि इन दोनों भाइयों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक वो है जो अपनी बीवी पर इतना अत्याचार करता है, हमेशा उसे मारता और पीटता है, और दूसरी तरफ़ मेरे पति हैं जो मुझ पर अपनी जान छिड़कते हैं, मेरे लिए सब कुछ करते हैं, या यूँ कहूँ कि अपनी पलकों पर बिठाकर रखा है उन्होंने मुझे।
पता नहीं वो अपनी पत्नी पर इतना जुल्म कैसे कर लेता है। और बेचारी उसकी पत्नी किसी को कुछ कहती तक नहीं, चुपचाप सब कुछ सही जा रही है। एक दिन सूरज ने मुझसे कहा कि आज वो अपनी दोस्त की शादी में जा रहे हैं। मैंने उनसे कहा कि बहुत दिनों से मैं भी कहीं नहीं गई, मुझे भी ले चलो। तो वो कहने लगे कि हमारे घर की बहू बाहर नहीं जाती, मैं तुम्हें कभी और कहीं ले चलूंगा। उनकी बातों को सुनकर मैं चुप हो गई। सूरज अकेले ही अपने दोस्त की शादी में गए थे। मैं अपने कमरे में लेटी हुई सूरज को ही याद कर रही थी। ना जाने क्यों उनके बिना तो मेरा मन ही नहीं लगता था। रात हुई तो हर रोज की तरह आज भी मेरी देवरानी की रोने की आवाजें आने लगी। मैंने बहुत कोशिश की थी कि मैं उन आवाजों की तरफ ध्यान नहीं दूंगी, लेकिन मैं चाहकर भी चुप नहीं रह पाई। मेरा ध्यान उन आवाजों की तरफ खींचा चला जा रहा था। सूरज होते थे तो वो अप, मुझे अपनी बातों में उलझा लिया करते थे, लेकिन आज मैं अपने कमरे में अकेली थी। एक तरफ को तो मैं सोच रही थी कि आज मेरे पास अच्छा मौका है, जाकर देखूं जरा कि आखिर उन दोनों के कमरे में ऐसा क्या होता है। मैं धीरे धीरे अपने कमरे से बाहर निकली ताकि मेरी सास को ना पता चल जाए और दबे पांव अपने देवर के कमरे की तरफ जाने लगी। कमरे की तरफ गई तो देखा कि कुंडी भी नहीं लगी हुई थी। अपने कमरे से बाहर तो मैं निकल गई थी, लेकिन डर भी बहुत ज्यादा लग रहा था कि अगर किसी ने भी मुझे देख लिया तो सबसे ज्यादा तो सूरज ही मुझ पर नाराज होंगे। मैं बहुत ज्यादा डरते डरते उनके कमरे तक पहुंची थी। धीरे से दरवाजा खोला। अंदर मैंने जो कुछ भी देखा वो देखकर मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई। मेरी आंखें तो मानो फटी की फटी ही रह गई थी। आखिर ये क्या हो रहा था अंदर? मेरे देवर और देवरानी मुझे इस तरह से देखकर हक्के बक्के से रह गए। उन्हें नहीं पता था कि इस तरह से अचानक कोई उनके कमरे में आ जाएगा, या शायद आज वो कुंडी लगाना भूल गए थे। अंदर मैंने जो कुछ भी देखा मुझे तो अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। आप सुनेंगे कि अंदर मैंने क्या देखा तो आप भी यकीन नहीं कर पाएंगे कि आखिर ये सब क्या था जो इतने दिनों से हो रहा था। मैंने देखा कि मेरा देवर और देवरानी एक दूसरे को बेहद प्यार से खाना खिला रहे थे। उनके पास एक मोबाइल भी रखा हुआ था जिसमें से रोने की आवाज आ रही थी, और वो रोने की आवाज भी मेरी देवरानी की ही थी। मेरी देवरानी मुझे ऐसे देखकर हड़बड़ा सी गई। उसने मुझे अपने कमरे में आने के लिए कहा और अपने पास बिठा लिया। मैं बहुत ही हैरानी से अपने देवर और देवरानी दोनों को ही देख रही थी। काफी देर तक चुपचाप बैठी रही, कुछ समझ ही नहीं आ रहा था और शर्म भी आ रही थी। हम सभी काफी देर तक एक दूसरे का चेहरा ही देख रहे थे। उसके बाद मैंने अपने देवर और देवरानी दोनों से ही पूछा कि ये सब क्या है, मैं कुछ समझ नहीं पा रही थी। मैंने अपनी देवरानी को कहा कि तुम जो रोजाना रोती हो ना, और तुम्हारे रोने से इस घर में किसी को भी कोई फर्क नहीं पड़ता।
आज मैं तुम दोनों का झगड़ा खत्म करने के लिए आई थी। मुझसे तुम्हारा रोना नहीं देखा जा रहा था, लेकिन यहाँ जब आई तो यहाँ का तो माजरा कुछ और ही चल रहा है। क्या तुम दोनों मुझे बताओगे कि आखिर बात क्या है, या फिर मैं एक बार जाकर माँ जी से ही पूछ लूँ? मेरा इतना कहते ही मेरी देवरानी ने अचानक मुझे रोका और कहने लगी, रुकिए, मैं आपको बताती हूँ। मैंने और आपके देवर ने लव मैरिज की थी। हम दोनों साथ ही कॉलेज में पढ़ा करते थे, एक दूसरे को बहुत ज्यादा प्यार भी करते थे, लेकिन यहाँ घर में किसी को भी लव मैरिज करने की इजाजत नहीं थी। हमने माँ जी को मनाने की बहुत कोशिश की थी, पर वो नहीं मानी, तो आखिरकार हम दोनों ने भागकर एक दूसरे से शादी कर ली। जब आपके देवर ने मुझसे शादी की और मुझे घर पर ले आए तो माँ जी ने तो मेरा जीना ही मुश्किल कर दिया इस घर में। हमेशा यही कोशिश करती रही कि हम दोनों में लड़ाई झगड़ा होता रहे, कलेश होता रहे, ताकि मैं इस घर से चली जाऊं और वो अपने बेटे की दूसरी शादी करवा सके, अपनी पसंद की बहू ला सके। दीदी, हम दोनों ही एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं और बहुत अच्छे से रहते भी हैं। ऐसा कोई काम नहीं है जो माँ जी को मेरा पसंद आ गया हो। वो मेरे हर काम में नुक्स निकालती हैं। वो हमेशा यही सबको कहती हैं कि मैं उनका बिल्कुल ख्याल नहीं रखती, चाहे कोई बात हो या ना हो। वो मुझसे हमेशा, मुझे हमेशा ताने देती हैं और मेरे पति से कहती हैं कि मैं एक काम नहीं करती, ना ही मुझे कुछ आता है। मेरे बाप ने मुझे, माँ बाप ने मुझे कुछ सिखाया ही नहीं, ताकि मेरे पति अपनी माँ की बात मानकर मुझे छोड़ दे। उन्होंने कई बार तो इन्हें साफ साफ कहा कि तू इसको छोड़ दे, मैं तेरे लिए इससे बहुत अच्छी लड़की लेकर आऊंगी। लेकिन उनकी इतनी कोशिशों के बाद भी मेरा और मेरे पति के बीच का प्यार कभी कम नहीं हुआ। वो मुझे चाहे जितना मर्जी सताती रहे, मैं इनका साथ हमेशा दूंगी। हम कभी भी अगर बाहर साथ निकल जाते तो वो तो घर आकर हमारा जीना ही मुश्किल कर देती थी। इस घर में अगर कभी भी कुछ गलत होता तो उसके जिम्मेदार उन्होंने हमेशा मुझे ही बताया है। हमेशा यही कहती है कि मेरे बेटे को मुझसे छीन लिया, मेरा घर तोड़ दिया। मैं ये सब कुछ अपने पति की खातिर चुपचाप सुन भी लेती हूँ, पर उनसे कभी कुछ नहीं कहती। एक दिन हम दोनों की किसी छोटी मोटी बात पर लड़ाई हो गई। ये देखकर वो बहुत ज्यादा खुश हुई थी उस दिन। उस दिन उन्होंने मुझे कुछ भी नहीं कहा था और उसी दिन मुझे समझ आया कि वो चाहती ही यही है कि हम दोनों में हमेशा लड़ाई झगड़ा रहे, हम दोनों हमेशा एक दूसरे से लड़ते रहें, हम दोनों की खुशी उनसे बर्दाश्त नहीं हो रही। बस इसीलिए चैन से जीने के लिए और सुख शांति के से रहने के लिए मैंने और इन्होंने मिलकर एक प्लान बनाया कि हम दोनों सबके सामने एक दूसरे से लड़ाई झगड़ा करेंगे, एक दूसरे से बात तक नहीं करेंगे। सबको यही दिखाएंगे कि जैसे हम दोनों के बीच में ज्यादातर लड़ाई ही रहती है और हम दोनों एक दूसरे के साथ बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। जिस दिन से हमने ये सब कुछ करना शुरू किया, माँ जी ने मुझे कुछ भी कहना बंद कर दिया।
क्योंकि वो तो यही सोच सोच कर खुश होती रही कि उनका बेटा मुझे मारता पीटता है, मुझे पसंद नहीं करता। बस इतना उनके लिए काफ़ी था। उन्होंने मुझे ताने देना तक बंद कर दिया। उस दिन के बाद से हमने हर रात ये सब शुरू कर दिया। सबके सामने हम यही दिखाते कि हम दोनों एक दूसरे से बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। पर सच ये है कि हम दोनों एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते। हम दोनों एक दूसरे से बेहद प्यार करते हैं। जेठ जी ये सब कुछ जानते हैं। एक यही वजह है कि जेठ जी आपसे भी माँ जी के सामने ज़्यादा बातें नहीं करते और ना ही उन्हें किसी तरह किसी बात पर उल्टा जवाब देते हैं। नहीं तो वो समझ जाएँगी कि आपके और जेठ जी के बीच में भी बहुत ज़्यादा प्यार है। आप दोनों एक दूसरे के साथ बेहद खुश हैं तो हो सकता है वो आपका भी जीना दुश्वार कर दे। वो बस यही चाहती है कि उनके दोनों बेटे उन्हीं के आगे पीछे घूमते रहें। अगर ऐसा ही था तो उन्हें अपने बेटों की शादी नहीं करनी चाहिए थी। अब अगर कोई भी लड़का किसी लड़की को शादी करके लाएगा तो वो उसका ख्याल तो रखेगा ही ना। इसमें क्या गलत है? लेकिन माँ जी को ये सब बर्दाश्त नहीं होता। अपनी देवरानी की सारी बातों को सुनकर एक तरफ़ मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई, उन दोनों को इस तरह खुश देखकर, और एक तरफ़ थोड़ा दुख भी था कि माँ जी का ऐसा व्यवहार ठीक नहीं था। अपनी देवरानी को मैंने गले से लगा लिया और उसे बहुत प्यार किया। अपने देवर और देवरानी को कहा कि तुम दोनों हमेशा ऐसे ही खुश रहना और एक दूसरे का साथ देते रहना। इतना कहकर मैं अपने कमरे में वापस आ गई। कुछ देर बाद ही सूरज भी आ गए। वो मेरे लिए बर्गर लेकर आए थे। आज मैंने इस बात को नोटिस किया था कि वो मेरे लिए कभी भी कुछ भी लेकर आते तो छुपा कर लाते थे। आते ही उन्होंने मुझे अपने गले से लगाया। मैं भी मुस्कुरा दी। मैं दिल, दिल ही दिल में ये सब सोच रही थी कि क्या माँ ऐसी भी होती है जो अपने बच्चों की खुशी में खुश नहीं हो सकती। अगर आज उनके बच्चों ने एक तरीका निकाला है तो उसमें कुछ भी गलत नहीं है। जब वो कुछ समझ ही नहीं रही तो ये लोग भी क्या करेंगे? एक तरफ़ अपनी माँ को भी खुश रखना चाहते हैं और अपनी बीवी को भी। इन दोनों भाइयों ने भी वही रास्ता निकाला था। ये दोनों भाई सच में हीरा थे। उस दिन के बाद से मैं हमेशा अपने कमरे में अपनी मर्ज़ी से रहती थी। मेरे और सूरज के बीच बेहद प्यार था और माँ जी के सामने उनकी मर्ज़ी से रहते थे हम दोनों। कभी कभी रिश्तों को बचाने के लिए ऐसा आना पड़ता है। I hope आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने प्यारे से कमेंट नीचे ड्रॉप कर दीजिए। मिलूँगी आपसे नई कहानी।